हेलो फ्रेंड्स, scoreshala के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग क्लास 11th के ip में डिस्कस कर रहे हैं अपना एक और नया टॉपिक। तो दोस्तों आज हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं अपने expressions को लेकर के। expressions आखिर क्या होते हैं? तो दोस्तों जब कभी भी हम लोग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कुछ स्टेटमेंट लिखते हैं, जैसे कि दोस्तों आप चाह रहे हैं कि कोई arithmetic expressions लिखना, जैसे कि आपके पास कहीं कुछ कैलकुलेशंस का काम हो रहा है, कोई पर्टिकुलर नंबर किसी दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, देन उसके बाद वो फिर और किसी के साथ ऐड हो रहा है, फिर वो कहीं सब्ट्रैक्ट हो रहा है। तो इस तरीके से आपने एक पर्टिकुलर एक एक्सप्रेशन लिखी है जिसमें कहीं एडिशन भी हो रहा है, साथ में मल्टीप्लिकेशन भी हो रहा है। इस तरीके से अगर अपन बात करें तो ये क्या होता है, आपके पास में एक टाइप का एक्सप्रेशन है। तो दोस्तों एक्सप्रेशन क्या हो गया? एक्सप्रेशन का मतलब हो गया जिसके अंदर ये आपके पास एक टाइप का कॉम्बिनेशन होता है जिसमें कुछ आपके पास ऑपरेटर्स हो सकते हैं, कुछ वेरिएबल्स हो सकती हैं, कुछ लिटरल्स यानी कि आपके पास कुछ वैल्यूज हो सकती है। इन सभी का कॉम्बिनेशन हमारे पास एक्सप्रेशन कहलाता है। दोस्तों एक्सप्रेशन भी आपके पास अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। शायद कुछ expressions आपके पास में arithmetic expressions हो सकते हैं, कुछ आपके पास में यहाँ कह सकते हैं कि आपके पास स्ट्रिंग बेस्ड हो सकते हैं, तो कुछ आपके पास में लॉजिकल बेस्ड हो सकते हैं। तो बहुत सारे आपके पास अलग-अलग टाइप के expressions भी होते हैं। आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं सबसे पहले हम कि आखिर एक्सप्रेशन है क्या। इसकी एक डेफिनेशन दोस्तों पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। एक्सप्रेशन क्या हो गया दोस्तों? An expression in Python is any valid combinations of operators. ठीक है, एक तो ऑपरेटर्स हो गया, या कोई वैल्यूज, कोई लिटरल्स हो सकता है, और साथ में कोई वेरिएबल्स हो सकता है। जैसे दोस्तों मैं कह रहा हूं z equals to x multiply two plus seven divide by five। तो इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पर एक वेरिएबल भी है आपके पास, कोई वैल्यूज भी है और कुछ ऑपरेटर्स भी है। तो z में क्या होगा, x into two plus seven divide by five। इस एक्सप्रेशन का फाइनल रिजल्ट जो निकलेगा वो अपना z में जाके स्टोर होगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, an expression in a Python is any valid combinations of operators, literals and variables. I hope दोस्तों ये क्लियर है। उसके बाद अपन कह सकते हैं एन एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन क्या हो गया, composed of one और मोर ऑपरेशंस, है ना। तो यहाँ पर x इंटू टू हो रहा था, टू प्लस सेवन हो रहा था, सेवन डिवाइड बाय फाइव हो रहा था। इसका मतलब है कि आप या तो एक भी हो सकता है और एक से ज्यादा ऑपरेशंस भी यहाँ पर परफॉर्म हो सकते हैं with operators, literals and variables. ठीक है, तो फाइनली हम लोग कह सकते हैं कि एक या एक से ज्यादा ऑपरेशंस हो रहे हैं हमारे पास, कुछ ऑपरेटर्स के ऊपर, कुछ वेरिएबल्स के ऊपर, या आपके पास कोई वैल्यूज के ऊपर। ठीक है, Python क्या करता है, puts it in this way a valid combinations of atom. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया आपके पास में इन सभी का collection and operators forms a Python expression. मतलब हम लोग बात करते हैं कि Python किस तरीके से इनको हैंडल करता है।
तो दोस्तों एटम का मतलब क्या हो गया हमारे पास में, is something that has a value. कोई तो वैल्यू होगी हमारे पास में। जैसे अगर आप यहाँ पर बात करते हैं ऑपरेटर्स की, तो ऑपरेटर हो गया लिटरल्स, यानी कि वहां पर कुछ वैल्यूज है, लाइक फाइव है, सेवन है, टेन है, कुछ भी, ठीक है। So all of these are atom in Python. जैसे कि आपके पास कोई वेरिएबल्स यानी कि आइडेंटिफायर्स हो सकता है, ठीक है। इसी तरीके से कुछ लिटरल्स यानी कि कोई वैल्यूज हो सकती है, and values in enclosure such as quote, यानी कि आपके पास कोई डबल कोट के अंदर कोई वैल्यू हो सकती है, जैसे एक्स वाई जेड, ठीक है। या आपके पास में दोस्तों कोई वैल्यू आपके पास में पैरेंथेसिस के बीच में हो सकती है, जैसे सेवन कॉमा फाइव सपोज, ठीक है। कुछ ब्रैकेट्स के बीच में हो सकती है आपके पास में, तो वो शायद स्क्वायर ब्रैकेट हो सकता है, ठीक है। जैसे कि आपके पास दोस्तों स्ट्रिंग हो गया जिसको मैं डबल कोट्स कह रहा हूँ, टपल हो गया जो अपन पैरेंथेसिस में यूज कर रहे हैं, लिस्ट कह सकते हैं जो कि आपके पास में ब्रैकेट्स में आ गया, डिक्शनरी है और सेट्स है जो कि आपके पास करली ब्रैकेट्स में आते हैं। तो ये सब जो है आपके पास में एटम कहलाता है। और एटम क्या हो गया आपके पास में, इन सभी का एक कॉम्बिनेशन। तो फाइनली expressions, अगर अपन बात करते हैं expressions क्या हो गई, तो दोस्तों आप यहाँ पर एक्सप्रेशन में किसी भी टाइप की वैल्यूज को यूज कर सकते हैं, वेरिएबल्स को यूज कर सकते हैं, ऑपरेटर्स को यूज कर सकते हैं, इन सभी का कॉम्बो है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था अभी जस्ट कि आप यहाँ अर्थमेटिक ऑपरेशंस का एक एग्जांपल भी बताया था। इसी टाइप से कह सकते हैं कि expressions जो अपने पास होते हैं Python में, वो आपके पास किसी भी टाइप के हो सकते हैं, किसी भी टाइप। जैसे आपके पास दोस्तों arithmetic operator sorry arithmetic expressions आपके पास हो सकते हैं, string expressions आपके पास में हो सकते हैं, relational expressions आपके पास में हो सकते हैं, logical expressions हो सकते हैं, compound expressions अपने पास हो सकते हैं। तो बहुत सारे अपने पास अलग अलग टाइप है, इनमें से किसी भी टाइप का expressions हम लोग यूज कर सकते हैं। जनरली हम लोग करते हैं दोस्तों, कई बार जब हम लोग काम कर रहे होते हैं, अपने कोडिंग कर रहे होते हैं, तो हम लोग देखते हैं दोस्तों कई बार जैसे कि बहुत बहुत सिंपल अगर मैं आपसे कहूँ, ठीक है, तो आपके पास में दोस्तों यहाँ पर arithmetic expressions तो अपन हैंडल करते ही करते हैं। जैसे अपन लिखते हैं z equals to x plus y, तो दोस्तों x plus y क्या आपके पास में एक टाइप के expressions है, उनकी जो वैल्यू आएगी वो अपने पास z में स्टोर हो रही है, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि expressions आपके पास arithmetic expressions हो सकती है। जैसे दोस्तों मैं लिख रहा हूँ c equals to a plus b, ठीक है, या अपन लिख सकते हैं z equals to p minus q, या इससे ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकती है। जैसे मैं कह रहा हूं कि सपोज कि d equals to c divide by a plus b और ब्रैकेट में लिख देता हूं p minus q, ठीक है, ऐसे कुछ भी आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपके पास में ये थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी भी इसमें और भी हो सकती है। मैं तो बिल्कुल सिंपल सिंपल एग्जांपल्स बता रहा था कि इस तरीके से ही आपके पास सारे arithmetic expressions होते हैं।
रिलेशनल आपके पास जो एक्सप्रेशन है इसमें क्या हो जाएगा, x is greater than y, तो आप ऐसा कर सकते हैं y इज आपके पास में less than equals to z, या आप कर सकते हैं z equals to equals to q, या आपके पास x is less than y and greater than z। तो ये आपके पास में एक टाइप का रिलेशन एक्सप्रेशंस हो जाएगा। इसी टाइप से लॉजिकल एक्सप्रेशंस में दोस्तों अपन और यूज कर सकते हैं, एंड यूज कर सकते हैं, बी एंड सी, ठीक है। इसी टाइप से आप यहाँ पर एंड के साथ साथ नॉट को भी यूज कर सकते हैं, तो जो भी आप चाहें आप उनको यूज कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपके पास string expressions होती है। string expressions क्या हो गया, जैसे एक स्ट्रिंग है स्कोर, एक स्ट्रिंग है शाला, तो स्कोर और शाला को आप अगर चाहते हैं ज्वाइन करना, कॉन्केटिनेट करना, तो आप प्लस यूज कर रहे हैं बीच में, ठीक है। यानी कि फाइनली इसका आउटपुट आपके पास scoreshala आने वाला होगा। तो ये क्या कर रहे हैं आप, दो अलग-अलग स्ट्रिंग के ऊपर आप कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे हैं, तो कह सकते हैं ये आपके पास एक टाइप का कॉन्केटिनेशन है। इसी टाइप से अगर आप लिख रहे हैं दोस्तों हेलो वर्ल्ड, ठीक है, और इस तरीके से आपने इंटू थ्री लिख दिया, तो ये क्या करेगा दोस्तों, रिपीट कराएगा hello world, hello world, hello world, ठीक है। तो ये भी आपके पास में क्या है, एक टाइप का string expression है, आप किस तरीके से इसको यूज करना चाह रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, ये जो अपन टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं इसमें हम लोग सिर्फ ये डिस्कस कर रहे हैं कि आखिर आपके पास में एक्सप्रेशंस क्या होती है। अलग-अलग टाइप के एक्सप्रेशंस को दोस्तों आप लोग अपने एक सिस्टम के अंदर अप्लाई करके देख सकते हैं। प्रैक्टिकली आपको जरूर करके देखना चाहिए। एक्स वाई जेड में कुछ वैल्यू डालिए, उसके ऊपर आप दोस्तों प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करके देख सकते हैं। ये काम बिल्कुल वैसे ही करता है जैसे अपन ने डिस्कस कर रखा था बॉडमास, आज तक अपन कर ही रहे हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम लोगों ने ऑपरेटर एसोसिएटिविटी भी देखी थी, यानी कि उसमें प्रेसिडेंस कैसे रहता है ऑपरेटर्स का, तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पर उसका रिजल्ट भी आता है। तो दोस्तों एक्सप्रेशंस जो है वो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, अच्छे से देखिएगा क्योंकि हर एग्जाम में एक आपके सामने एक्सप्रेशन दी जाती है, फाइनली इसका रिजल्ट हमारे सामने क्या कुछ आने वाला है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग इतना ही करने वाले हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.